हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मैं बनाने वाली हूं gulkand peda. मैंने एक फ्राइंग पैन में 2 टेबलस्पून घी लिया है। इसी में मैं आधा कप दूध ले रही हूँ। दूध और घी को मिलाते हुए मैं अच्छी तरीके से बॉयल कर ले रही हूँ। मैं यहाँ 2 कप मिल्क पाउडर यूज़ करूँगी, लेकिन मैं पहले 1 कप मिल्क पाउडर इसमें डालकर इसको अच्छी तरीके से मिला लूँगी। थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिल्क पाउडर मैं डालूँगी ताकि इसमें गुठलियाँ ना आए। और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद मैं हाफ कप फिर से मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो रखना है। अब मैं फिर से हाफ कप मिल्क पाउडर डालूंगी। मैंने इसमें 2 कप मिल्क पाउडर का यूज कर लिया है। अब मैं इसमें 2 टेबलस्पून Rose syrup ले रही हूँ। मैंने मिसराम्बू का Rose syrup यूज़ किया है यहाँ पे। इसे भी अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। इसमें मिक्स करने के बाद देखिए यह बिल्कुल खोए की तरह दिख रहा है। अब मैं इसे एक थाली में पलट लूँगी ठंडा होने के लिए। जब खोया एकदम ठंडा हो जाएगा तो मैं इसे इस तरीके से मसल मसल कर इसे चिकना कर लूँगी। चिकना करने के लिए मैं इसमें थोड़ा थोड़ा दूध भी यूज करूँगी। मैंने चौथाई कप से थोड़ा कम दूध इसे चिकना करने के लिए यूज किया है। अब मैं इसमें 1 टीस्पून घी डालूँगी और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। देखिए मिक्स करने के बाद कितना अच्छा खोया तैयार हो चुका है हमारा peda बनाने के लिए। अब मैं इसमें 1 टेबलस्पून gulkand डाल रही हूँ और इसमें 3-4 बूंद रोज़ कलर डाल रही हूँ। इसे भी इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। इसके बाद इसमें मैं 1 टेबलस्पून चीनी डाल रही हूँ, पिसी हुई चीनी। अगर आप हल्का मीठा खाना पसंद करते हैं तो इसमें चीनी ना डालें। अगर आप नॉर्मल खाना चाहते हैं तो 1 टेबलस्पून चीनी इसमें डाल सकते हैं। इसे मैंने एक प्लास्टिक के सीट पे देखिए इस तरीके से रखकर गोल बना लिया है और इसे बेलन की सहायता से इससे चिकना कर लेंगे। आज मैं इसे हार्ट शेप में काटने वाली हूँ। आप चाहें तो इसे गोल पेड़े का रूप दे दें या फिर हार्ट शेप में काट दें।
इसी तरीके से मैं सारे पेड़े को हार्ट का शेप दे दूँगी। अगर आप गुलकंद बनाना चाहते हैं इंस्टेंट तो आप मेरी गुलकंद और पान फ्लेवर की आइसक्रीम की जो रेसिपी है उसको फॉलो करेंगे तो उसमें मैंने गुलकंद बनाने का तरीका बताया है, जो कि आप तुरंत बनाकर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उस गुलकंद को फ्रीज़र में रख देते हैं तो आप जब भी चाहें तो उसे यूज कर सकते हैं। ये देखिए मैंने पेड़े बना लिए हैं। ये काफ़ी टेस्टी peda बनता है, आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। Thank you.